नमस्कार, YCT के ऑनलाइन क्लास में आप लोगों का स्वागत है। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं कि बहुत अच्छे होंगे और अपनी तैयारी को कंटिन्यू कर रहे होंगे। देखिए, अभी तो कोई एग्ज़ाम फ़िलहाल अभी इस मंथ में तो नहीं है, लेकिन तो आने वाले मंथ में एग्ज़ाम होंगे और हो सकते हैं नए वैकेंसी भी आए, इसलिए आप लोग को टाइम ज़्यादा नहीं मिलेगा। इसलिए अपनी तैयारी को आप लोग कंटिन्यू रखिए और जो आप टाइम टेबल बनाएं उसके अकॉर्डिंग चलते रहिए और हमारे साथ थ्योरी और ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का यहाँ से हम लोग यूथ वाली बुक का कंप्लीट प्रैक्टिस करेंगे। ठीक, तो हम लोग इसी क्रम में पढ़ रहे थे फिटर ट्रेड का। हम लोग first chapter trade safety and health पढ़ लिए थे, उसका थ्योरी और ऑब्जेक्टिव दोनों कवर कर लिए थे। और फिर हम उसके बाद हम लोग सेकेंड चैप्टर माप तौल और उसके पद्धति को थ्योरी और ऑब्जेक्टिव दोनों वहाँ पे कंप्लीट कर चुके हैं। उसी उसी क्रम में हम लोग आज तीसरा चैप्टर, जो तीसरा चैप्टर है हम लोग का माप यंत्र और टूल, यानी कि कॉमन हैंड टूल, उसको हम लोग पहले थ्योरी देखेंगे वन बाय वन करके, फिर उसके बाद हम लोग जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है या जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है यूथ की बुक का, वो हम लोग पूरी कंप्लीट उसको हम लोग पढ़ेंगे। ठीक, तो हम लोग आज जो हम पढ़ाएंगे वो हम पॉइंट टू पॉइंट ही पढ़ाया जाएगा और उसमें ज़्यादा थ्योरी या ज़्यादा उसमें जो कम्प्लीमेंट्री वर्ड है वो बहुत कम वर्ड हम यूज किए हैं और हम लोग पॉइंट टू पॉइंट पढ़ेंगे जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, एजिट पूछे जाते हैं, डेटा एजिट पूछे जाते हैं, सेंटेंस एजिट पूछे जाते हैं, उन्हीं सब सेंटेंसों को हम लोग पढ़ते और डेटा को बिल्कुल पढ़ते हुए आगे बढ़ेंगे। ठीक, यहाँ यानी कि हम लोग पॉइंट टू पॉइंट पढ़ेंगे। तो हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट स्लाइड पे जो पढ़ने वाला है। तो आप लोग देख सकते हैं चैप्टर थर्ड है माप यंत्र एवं औजार। औजार का मतलब है यहाँ पे कॉमन हैंड टूल, जिससे हम कोई मार्किंग कर रहे हैं या माप मेजरिंग कर रहे हैं, तो जो हम लोग औजार यूज करेंगे उसी को हम लोग यहाँ पे टूल बोल रहे हैं। ठीक, तो हम लोग अपने फर्स्ट स्लाइड पे आ जाते हैं। फर्स्ट स्लाइड पे है मापक यंत्र, यानी कि मापक यंत्र मेजरिंग डिवाइस। मापक यंत्र हम किसको बोलेंगे? तो कार्यशाला में विभिन्न प्रकार के वर्क प्लेस, ये गलत लिखा गया है, वर्क पीस, क्या रहेगा यहाँ पे, वर्क पीस। वर्क पीस को ड्राइंग के अनुसार, ड्राइंग अर्थात लंबाई, यानी कि कोई भी हम कार्यशाला में कोई जॉब बनाते हैं तो उसकी पहले हम ड्राई इंजीनियर के द्वारा हमें मिलती है, उसी के हिसाब से हम लोग ड्राई बनाते हैं, हम पढ़ करके उसको बनाते हैं। यानी कि जो कुशल श्रमिक होते हैं, जो इंजीनियरों को ड्राई इंजीनियरों द्वारा इंजीनियरों द्वारा जो ड्राइंग दी जाती है उसी के अनुसार पढ़ करके बनाया जाता है।
जो सिंपल ड्राइंग होती है वो हम लोग भी बना लेते हैं, ठीक। तो ड्राइंग में क्या क्या होती है, किसी जॉब की लंबाई लंबाई होगी, फिर उसकी चौड़ाई होगी, फिर उसकी ऊंचाई कहिए चाहे गहराई कहिए, ऊंचाई होगी, और फिर टेपर या एक कोण होगा, यानी कि या टेपर उसको हम बोल दें या ये एंगल बोल दें, यानी कि यही जो पांच चीज़ें हैं या चार चीज़ें हैं, इन्हीं को मिला करके हम एक ज़्यादातर जो जॉब हमको वर्कशॉप में बनाते हैं इन्हीं चार चीज़ों को मिला करके बनाते हैं, ठीक। के अनुसार ही बनाया जाता है। इन्हीं सब साइज को यानी कि इन्हीं सब बीमाओं को मापने के लिए यहाँ पे हम बीमा लिख देते हैं, बीमाओं को, इन्हीं सब बीमाओं को मापने के लिए विभिन्न प्रकार के मापक यंत्र एवं मापक औजार, ठीक, मापक यंत्र एवं <coughs> सॉरी मापक औजार का प्रयोग किया जाता है, ठीक। इन्हीं को हम मापक यंत्र के नाम से जानते हैं। फिर एक बार देख लेते हैं हम लोग इसको। आप लोग दो चीज़ें यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ये कि किसी जो वर्क पीस हम लोग वर्क कार्यशाला में बनाते हैं ज़्यादातर वो लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई और एंगल, यानी कि चार चीज़ों को मिला करके हम लोग ज़्यादातर जॉब को बनाते हैं, ठीक। उन्हीं सब को बनाने के लिए जो यंत्र प्रयोग किए जाते हैं उसी को हम लोग माप मापक यंत्र या मापक औजार के नाम से जाना जाता है, ठीक। नेक्स्ट है मापन की विधियाँ। हम लोग जैसे कि हम कमेंट अभी बोले थे कि हम लोग पॉइंट टू पॉइंट ही पढ़ेंगे, यानी कि जो घुम बुकों में ज़्यादातर दी जाती है जानकारियाँ वो लोग को हम लोग उसको फिल्टर करके यहाँ पे सिर्फ वही पॉइंट टू पॉइंट लाए हैं जो जानकारी हम लोग के लिए जानकारी आवश्यक है और एग्जाम के पर्पज़ से पूछी जाती हो या एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा इनको जानना आवश्यक हो। <coughs> सॉरी, कार्यशाला में यानी कि मापन की विधियाँ, measurement of methods of measurement, ठीक, यानी कि हम मेथड्स यहाँ पढ़ेंगे, यानी कि हम जो मापना होता है हम कितने तरीके से माप मापते हैं। तो अभी तक ज्ञात जितने भी मापन पद्धति मापन विधियां हैं उनमें तीन हैं, एक प्रत्यक्ष मापन, दूसरा अप्रत्यक्ष मापन और तीसरा तुलनात्मक मापन। प्रत्यक्ष मापन में हम ऐसे मापन को सम्मिलित करते हैं जो हम तुरंत उसको माप करके उसकी रीडिंग बता सकें, यानी कि हम किसी अन्य कन कहीं पे रूपांतरण की ज़रूरत ना पड़े, यानी कि जैसे अपना स्केल हो गई, सिंपल स्केल प्लास्टिक वाली आप हम लोग एकेडमी में पढ़ते हैं वो होती हम लोग यूज करते हैं। फिर वर्क वर्क प्लेस पे यानी कि जो वर्कशॉप में जाते हैं, फैक्ट्रियों में जाते हैं, तो जहाँ पे थोड़ा एक कम एक्यूरेसी के साथ काम होता है, यानी कि जनरली जो काम होता है वहाँ पे स्टील रूल यूज कर लेते हैं। तो स्टील रूल हमारा क्या हो गया, प्रत्यक्ष मापन औजार हो गया। और फिर हम लोग और अगर इंडस्ट्री में जाएं, प्रिसाइज इंस्ट्रूमेंट की तरफ जाएं, तो जैसे वर्नियर कैलिपर हो गया, माइक्रोमीटर हो गया, और इस तरह से जो डिवाइस साइन बार हो गया, ये सब क्या है, प्रत्यक्ष मापन उपकरण है, ठीक। यानी कि जो माप हमें तुरंत मिल जाए।
ठीक, हम लोग अभी आगे इसको हो सकता देखेंगे डिटेल में। प्रत्यक्ष मापन मतलब जो हमें डायरेक्ट मापन मिल जाए, यानी कहीं पे हमें रूपांतरण की जरूरत ना पड़े, तुरंत मालूम चल जाए। दूसरा है अप्रत्यक्ष मापन, यानी कि हम माप ले करके उसको किसी ज्ञात मापन, ज्ञात मापक जो रूल है, ज्ञात मापन यंत्र है, उसकी सहायता से उसको हम पढ़ते हैं तो उसको अप्रत्यक्ष मापन कहते हैं। जैसे कैलिपर्स होते हैं, गेजेज होते हैं, ये सब क्या होते हैं, अप्रत्यक्ष मापन होते हैं। तीसरा तुलनात्मक मापन। तुलनात्मक मापन में यानी कि कंपेयरिंग, तो इसमें एक ज्ञात मापन मापक हो, मापक यंत्र होता है जो जो हमें मालूम रहता है, और फिर हम उसकी सहायता से कंपेयर करके बताते हैं कि ये कितना उसके पास है। जैसे जो सरफेस फिनिश वगैरह बताना हो गया, सरफेस रफनेस ये सब बताना होता है, तो हम इसका कंपैरेटर का उपयोग करते हैं, यानी कि तुलनित्र का उपयोग करते हैं, या उसी को क्या बोलते हैं, तुलनात्मक मापन। इसमें यानी कि हम कंपेयर करते हैं कि हमारा जो स्टैंडर्ड साइज है उसके कितने पास है, कितने उससे दूर है। ठीक, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं हम लोग। फर्स्ट है प्रत्यक्ष मापन यानी कि डायरेक्ट मेजरमेंट। इसमें जाब की साइज को सीधे ही माप लिया जाता है, यानी कि यहाँ आप देख सकते हैं सीधे ही माप लिया जाता है, यानी कि यहाँ पे हमें किसी अन्य औजार पे या अन्य मापक यंत्र पे रूपांतरण कर ट्रांसफर करने की जरूरत नहीं पड़ती है, माप लिया जाता है। जैसे साधारण, ये जो साल लिख करके जीरो है वो साधारण रूल, स्टील रूल, साधारण रूल हम लोग कहाँ यूज करते हैं, अपने एकेडमिक में। जैसे अगर हम लोग पढ़ते हैं तो ड्राइंग, कुछ ड्राइंग बनाने के काम, ड्राइंग बनाना हो गया या कोई लाइन खींचने के काम आ जाती है, किसी को किसी लाइन को डिवाइड करने का काम है, तो हम लोग एकेडमिक में यूज करते हैं। स्टील रूल ये जो साधारण कार्यों में वर्कशॉपों में यूज होता है, या अपने अपने जो आईटीआई एकेडमी है वहाँ पे हम लोग जो वर्कशॉप में यूज करते हैं, स्टील रूल हो गया। माइक्रोमीटर, और जो इंडस्ट्रियों में यूज करते हैं जो थोड़ा सा प्रिसाइज वर्क के लिए यूज करते हैं, माइक्रोमीटर हो गया, बर्नियर कैलिपर हो गया, ठीक, ये भी प्रिसाइज है। बेवल प्रोटेक्टर हो गया जो एंगल मेजरमेंट करता है, साइन बार हो गया जो एंगल मेजरमेंट करता है, ये भी किससे डायरेक्ट मेजरमेंट। और स्लिप गेज, ये स्टैंडर्ड जो स्लिप गेज होते हैं ये भी क्या क्या होते हैं, ये डायरेक्ट मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट होते हैं। ठीक, तो प्रत्यक्ष मापन में सीधे माप ले लिया जाता है जाब का, जैसे स्टील रूल, साधारण rule, steel rule, micrometer, vernier caliper, bevel protractor, sine bar, slip gauge इत्यादि क्या होते हैं, प्रत्यक्ष मापन होते हैं। ठीक, यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा सिर्फ स्लिप गेज ही प्रत्यक्ष मापन में होते हैं, बाकी सभी जो गेजेज होते हैं वो किस में आते हैं, अप्रत्यक्ष यानी कि इनडायरेक्ट मेजरमेंट में आते हैं। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड है अप्रत्यक्ष मापन, ठीक, इनडायरेक्ट मेजरमेंट। इसमें जाब की माप को लेकर फिर उसको किसी ज्ञात या प्रत्यक्ष मापन उपकरण की सहायता से मापा जाता है। यानी कि पहले हम जाब जाब की माप को ले लेते हैं, यानी कि किसी स्केल पे भर लेते हैं, फिर उसको किसी ज्ञात, यहाँ पे आप ये ये वर्ड ध्यान दीजिएगा, किसी ज्ञात या प्रत्यक्ष मापन उपकरण की सहायता से, यानी कि कोई ज्ञात।
इंस्ट्रूमेंट है या प्रत्यक्ष मापन उपकरण है, उस पर उसको ट्रांसफ़र करके फिर हम उसको उसकी माप लेते हैं, यानी उसकी सहायता से उसको माप ले लिया जाता है, यानी कि उसको पढ़ लिया जाता है, ठीक है, कितने साइज का है, कितने एम एम है, कितने इंच है, ये सब हम लोग पढ़ लेते हैं, ठीक। जैसे एग्जाम्पल में एग्जाम्पल में क्या हो जाएगा, बाह्य कैलिपर, ये वर्नियर कैलिपर नहीं है, आप लोग ध्यान रखिएगा कि वर्नियर कैलिपर नहीं है, सिर्फ बाह्य कैलिपर है, ठीक। बाह्य कैलिपर, डिवाइडर, डिवाइडर जो हम लोग लाइन को डिवाइड करने के लिए या किसी सर्कल को डिवाइड करने के लिए बराबर भागों में बांटना होता है, उसके लिए यूज करते हैं। टेलीस्कोपिक गेज, ठीक, ये गेज गेजेज हैं, हम लोग गेजेज वाले चैप्टर में इसको डिटेल से पढ़ेंगे। या या अन्य प्रकार के गेज, अन्य प्रकार के गेजेज जितने होते हैं सब किस में आते हैं, ये इनडायरेक्ट मेजरमेंट में आते हैं, ठीक। नेक्स्ट है सॉरी तुलनात्मक मापन, यानी कि कंपैरेटिव मेजरमेंट, ठीक। इस विधि में जाब की माप को, जाब की माप किसी मास्टरपीस, मास्टरपीस जैसे स्लिप गेज हो गया हमारा, ये मास्टरपीस होता है, ठीक, उससे तुलना करके ली जाती है, यानी कि जाब की माप को किसी मास्टरपीस से तुलना कर लिया जाता है। जैसे हम एक मास्टरपीस बना लिए कि हमको <coughs> इस साइज की जॉब की रिक्वायरमेंट है, तो मास्टर साइज बना लेते हैं, फिर जो जॉब बनाते हैं डिफरेंट डिफरेंट उसको हम फिर उस मास्टर साइज से तुलना कर लेते हैं। तो इससे क्या होता है, हम लोग का टाइम काफ़ी बचत हो जाती है और वर्क <coughs> और प्रोडक्शन हमारा तेज, प्रोडक्शन में हमारी तेज़ी आती है, यानी प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, ठीक, और टाइम कम हो जाता है, जिससे और जॉब को इसको कुछ कोई भी स्किल्ड हो चाहे सेमी स्किल्ड हो, अनस्किल्ड तक भी लेबर इसको आसानी से बना लेते हैं। क्यों? क्योंकि सिर्फ कंपेयरिंग करना होता है, एक जगह पे बॉक्स में भर लिया जाता है या कहीं टेबल पर रख लिया जाएगा, फिर कंपेयरिंग करके उसको यस या नो करके उसको आगे बढ़ाना होता है, ठीक। तो ये ज़्यादा सिंपल हो जाता है, ये किसी को काम करने के लिए ये ज़्यादा तो ज़्यादा सिंपल हो जाता है, इसलिए इसको इंडस्ट्रियों में जहाँ पे मास प्रोडक्शन होता है वहाँ पे यूज किया जाता है। नेक्स्ट है मापन के प्रकार, टाइप ऑफ मेजरमेंट। रेखीय मापन, लीनियर मेजरमेंट, ठीक। मापन के प्रकार, मापन पढ़ लिए, ठीक। अब मापन के प्रकार यानी कि लीनियर मेजरमेंट, दूरी मापने वाले, ठीक, लीनियर यानी कि दूरी मापने वाले वो टूल टूल आएंगे या वो मेजरमेंट विधियाँ आएंगी जो सीधे माप रही हो, यानी कि कोई सी कर्व में ना माप रही हो, ठीक, वो कोई एंगल में ना माप रही हो, यानी कि कोणी दूरी ना माप रही हो, बिल्कुल सीधी रेखा में माप रही हो। तो ऐसे जो मापन की जो विधियाँ है या जो टूल है उनको रेखीय मापन विधि या रेखीय मापन टूल के नाम से जाना जाता है, ठीक। तो पहला क्या है, साधारण, यहाँ पे लिख सकते हैं सिंपल।
हम सबसे पहले हम लोग सिंपल रूल से स्टार्ट करते हैं, यानी कि सिंपल जो <coughs> रूल होता है जो हम लोग एकेडमिक में, स्कूलों में, कॉलेजों में यूज़ करते हैं, या आप या अभी भी आप लोग यूज़ कर रहे होंगे कहीं, हो सकता है आप लोग के टूल, जो टूल बॉक्स यानी ज्योमेट्री बॉक्स है उसमें ये पड़ा होगा। तो सिंपल रूल, ठीक। तो इसका यूज यानी कि जनरल पर्पज़ के लिए, सीखने के लिए, ड्राइंग व्राइंग ड्राइंग वगैरह बनाने के लिए यूज किया जाता है, ठीक। ये बहुत कम प्रिसाइज होता है, इसकी उतनी वैल्यू नहीं होती है, ठीक। यानी कि ये जनरल कैटेगरी में आता है, इसमें कोई प्रिसीजन प्रिसीजन नहीं होती है। लेकिन तो बहुत हद तक अगर इसकी बात की जाए तो इसकी सहायता से वन एम एम तक हम कम से कम वन एम एम तक दूरी को पढ़ सकते हैं। उससे अगर कम की बात करें तो वो इन इनएक्यूरेट हो जाती है, यानी कि लिस्ट काउंट इसकी कितनी हो जाएगी, वन एम एम हो जाएगी। तो ये जो रूल होती है सिंपल, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक। ये सिंपल <coughs> रूल है, स्टील रूल नहीं है वो करके, ये सिंपल रूल है, ठीक। तो ये, ये सेंटीमीटर एंड इंच में कैलिब्रेटेड होती है, अंशांकित होती है, ठीक। ये सेंटीमीटर इंच में अंकित होती है, अंकित होती है। और इसका लिस्ट काउंट वन एम एम होता है, ये टेन एम एम नहीं है, वन पॉइंट जीरो एम एम है, ठीक। लिस्ट काउंट इसका वन एम एम, यानी कि हम एक इंच से एक सेंट वन एम एम से कम दूरी को इसकी सहायता से एक्यूरेसी के साथ नहीं माप सकते। अगर माप रहे हैं तो हमारी ये तुक्का होगी वो, यानी कि हमारा अनुमान होगा, ठीक। अब सेकंड पे चलते हैं हम लोग, स्टील रूल। ये स्टील रूल का फिगर है, ठीक। स्टील रूल में आप लोग जानते होंगे जो हम लोग के जो प्लास्टिक वाली स्केल यूज करते हैं साधारण वाली, उसमें होल नहीं बने होते हैं, यानी कि स्टील रूल में होल बने होते हैं। तो इसके ये यहाँ से भी पहचान आप कर सकते हैं। और यहीं पे जो इसका जीरो एंड होता है, इसी पे एक सेंटीमीटर को <clears throat> दस बराबर भागों में बांटा जाता है। फिर जो पाँच एम एम होता है, फिर उसके बीच बीच में यानी कि एक एम एम उसके बीच बीच में एक एक लाइन ड्रा कर दी जाती है, जिससे इसकी लिस्ट काउंट कितनी हो जाती है, पॉइंट फाइव एम एम हो जाती है, ठीक। यानी कि एक एम एम को दो बराबर भागों में बांट दिया जाता है, जिसकी एक्यूरेसी बढ़ जाती है और इसकी लिस्ट काउंट कितनी हो जाती है, लिस्ट काउंट इसकी पॉइंट फाइव एम एम हो जाती है। <coughs> ये भी साधारण स्केल की तरह ही सेंटीमीटर, साधारण स्केल की तरह ये भी सेंटीमीटर, सेंटीमीटर और एमएम और इंच, इंच में अंशांकित होती है, अंशांकित होती है, ठीक। यानी कि इसकी सहायता से हम लोग लिस्ट काउंट इसकी कितना है, पॉइंट फाइव एम एम, यानी कि पॉइंट फाइव एम एम तक शुद्धता के साथ हम लोग इसकी इसकी सहायता से माप मापन कर सकते हैं। और <coughs> यह स्टेनलेस स्टील की बनी होती है, ठीक। तो पूछा जाता है कि जो स्टील रूल होती है किस मटेरियल की बनी होती है, किसकी बनी होती है, स्टेनलेस स्टील की बनी होती है, ठीक। ताकि ये जो रजिस्टर जो कोरोजन वगैरह है, जो जंग वगैरह वो ना लगे, इससे प्रभावित ना हो नमी से, इसके लिए स्टेनलेस स्टील के बनाया जाता है ताकि ये काफ़ी समय तक चलते हैं और घिस जल्दी घिसने ना पाए। नेक्स्ट चलते हैं plain steel rule. Plain steel rule ये भी जो इस, सिंपल स्टील रूल है उसी की तरह ही होती है, बस इसकी लंबाई थोड़ी बढ़ जाती है और ये चौड़ाई भी इसकी बढ़ जाती है, इसकी इस, जिसके कारण इसको प्लेन स्टील रूल के नाम से जाना जाता है। इसकी भी लिस्ट काउंट कितनी होती है, इसकी भी लिस्ट काउंट पॉइंट फाइव एम एम होती है। ठीक, पॉइंट फाइव होती है। यह भी किससे बनी होती है, ये भी स्टेनलेस स्टील की बनी होगी, स्टेनलेस स्टील, ये भी स्टेनलेस स्टील की बनी होती है। यानी कि हम लोग वही पॉइंट पढ़ रहे हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ठीक, तो इसकी material steel rule stainless steel और जो इसकी लिस्ट काउंट होती है पॉइंट फाइव एम एम होती है। नेक्स्ट है स्टैंडर्ड स्टील रूल। ठीक, standard steel rule, standard steel rule ये भी स्टेनलेस स्टील की बनी होती है, इसकी भी लिस्ट काउंट पॉइंट फाइव एम एम ही होती है। बट ये, ये क्या होती है, ये जो अपनी वर्कशॉप है या अपनी जो कारखाना जो फैक्ट्री है उसके लैब में रखी जाती है, यानी कि यहाँ इसको इसकी सहायता से जो प्रिसाइज वर्क, जो साधारण वर्क है उसमें भी जो प्रिसाइज वर्क के लिए यूज किया जाता है। ठीक, तो ये स्टैंडर्ड स्टील रूल हो गई, ये भी स्टेनलेस स्टील की बनी होती है, यानी कि ये भी किसकी बनी होगी, स्टेनलेस स्टील की, और इसकी भी लिस्ट काउंट कितनी होगी, लिस्ट काउंट इसकी भी पॉइंट फाइव एम एम। ठीक, यहाँ पे हम लिखे हैं इस, इसकी लिस्ट काउंट पॉइंट फाइव एम एम और यह स्टेनलेस स्टील या स्प्रिंग स्टील। ठीक, इस, इस, स्टेनलेस स्टील या स्प्रिंग स्टील के बनाए जाते हैं। फिर नेक्स्ट है flexible steel rule. Flexible steel rule ये भी साधारण यानी जो प्लेन स्टील रूल है उसी की तरह होती है, बस इसकी फ्लेक्सिबिलिटी अधिक होती है। ठीक, यानी कि इसको हम हम लोग मोड़ सकते हैं, किसी कर्व पाथ में जो जिगजैग पाथ है उसके उसकी भी लंबाई को माप सकते हैं, यानी कि इसमें फ्लेक्सिबिलिटी होती है। आप इसको बेंड करेंगे तो टूटती नहीं है, बिल्कुल ही बेंड हो जाती है। जैसे अन्य इसके लोग अगर ज़्यादा बेंड कर देंगे तो टूट जाएगी या ये उनकी एक्यूरेसी इफेक्टेड होगी, बट ये आराम से मुड़ सकती है, इसलिए इसको फ्लेक्सिबल यानी कि नम्य स्टील रूल के नाम से भी जाना जाता है। और ये किसकी बनी होती है, स्प्रिंग स्टील की, स्प्रिंग स्टील। इसकी भी लिस्ट काउंट पॉइंट फाइव ही रहेगी। ठीक, यानी कि इसकी भी लिस्ट काउंट क्या रहेगी, पॉइंट फाइव ही रहेगी।
ये कर्व्ड सरफेस या जो एज हैं या जो उनके कोरे हैं, कर्व्ड सरफेस को माप, कर्व सरफेस के या उनकी एजेस को मापने के लिए यूज किया जाता है। इसकी भी least count point, zero point five M M होती है। ये स्प्रिंग स्टील की स्ट्रिप होती है, यानी कि जो स्प्रिंग स्टील की जो पत्ती होती है, हल्की पतली पतली पत्ती से ही बनाई जाती है, ठीक। नेक्स्ट है हम लोग का नैरो स्टील रूल, यानी कि जो संकीर्ण, इसका हिंदी में क्या बोलते हैं, संकीर्ण स्टील रूल। ये पतली नाली या ब्लाइंड ड्रिल्ड होल को मापने के लिए यूज किया जाता है, यानी कि जो पतली नालियां, जो ग्रू काटे जा रहे हैं, जो स्लॉट काटे जा रहे हैं, उनके मेजरमेंट के लिए, या जो कोई ब्लाइंड होल है, ब्लाइंड होल यानी कि आप कोई होल किसी पदार्थ में होल कर रहे हैं तो वो आर पार ना होकर के यहीं तक हो रहा है, ठीक है। अगर कोई ये आपका ये पदार्थ है तो ये यहीं तक होल होता है, यानी कि पूरा नीचे आर पार नहीं होता है, तो इसी को क्या बोल, बोला जाता है, ब्लाइंड होल। यानी कि इसकी जो गहराई मापने के लिए या इसकी चौड़ाई वो ये मापने के लिए वाली दूरी मापने के लिए ये यूज किया जाता है नैरो स्टील रूल, यानी कि ब्लाइंड होल, ठीक। नैरो स्टील रूल, इसकी भी यानी कि जितने भी स्टील रूल आएंगे उनकी लिस्ट काउंट कितनी होगी, आधा एम एम, यानी कि जीरो पॉइंट फाइव एम एम, ठीक। पतली नाली, blind hole, blind drilled hole को मापने के लिए प्रयोग की में लाई जाती है। आप देख सकते हैं ये नैरो स्टील रूल है, यानी कि ये इस, इसको टेपर में बनाया जाता है। आप देख सकते हैं कि ये टेपर में बनी हुई है और यहाँ पे पिन ज्वाइंट लगी होती है। इसमें एक, एक सेट दे दिया जाता है जिसमें तीन चार स्केलें को एक पॉइंट पे हिंज कर लिया जाता है। आवश्यकता अनुसार जिस स्टील की जरूरत पड़ती है हीट एंड ट्राइड मेथड अपना करके उसकी सहायता से मापन कर सकते हैं, ठीक। इसका कोर पतला टेपर देने का मतलब है कि ये धीरे धीरे अगर जैसे कहीं पे पतली जगह है तो पहले इसको ये इसको डाल करके चेक कर लेंगे, फिर फिर और इसको अगर और ज़्यादा वो चौड़ा है तो फिर यहाँ तक आ जाएगा, फिर और चौड़ा है तो ऐसे, यानी कि हम उसकी सहायता से जहाँ पे टच करेगा वहीं उसकी मापन, वहीं उसकी रीडिंग हो जाएगी, ठीक। नेक्स्ट है हुक रूल। ये भी स्टील रूल का ही एक प्रकार है। इसमें क्या फर्क क्या हो जाता है, इसमें हुक बने होते हैं। आप देख सकते हैं फिगर में एक हुक बने हुए हैं, ठीक। ये स्टील रूल है, इसमें हुक बना हुआ है। इसका फायदा क्या होता है कि इसको अकेले मापन करते समय आपके साथ जैसे कोई नहीं है, आप अकेले मेजरमेंट कर रहे हैं, तो उसको फंसा करके आप आराम से माप सकते हैं। जैसे किसी सीट मेटल पे वर्क कर रहे हैं या लकड़ी पे वर्क कर रहे हैं तो उसके कॉर्नर पे फंसा करके, जैसे ये अगर यहाँ पे हुक लगा रहेगा इसको कॉर्नर में इसे फंसा करके आराम से इसको मेजर कर सकते हैं। जैसे ये कोई आपका जॉब है तो इसको आप ऐसे फंसा करके इसको आराम से इसको मेजर कर सकते हैं। इस पर खींच लेंगे तो आराम से उसको बता सकते हैं कि कितनी लंबाई की है या कितनी चौड़ाई की है। ओके, आप लोग समझ गए होंगे।
इसके सिरे पर छिद्र पाइप हुक लगे होते हैं, ठीक, छिद्र होते हैं, एक सिरे पे ये छिद्र हो गया और दूसरे एंड पे क्या होते हैं, अलग से हुक लगा दिया, हुक लगा लिया जाता है, यानी कि यहाँ पे एक पिन ज्वाइंट या रिविट कर दिया जाता है, तो हुक लगा लिया जाता, हुक लगा रहता है जो जीरो एंड की तरफ होता है, यानी कि जो जो जीरो एंड रहेगा वो यहाँ पे रहेगा, इधर बढ़ता जाएगा, यानी कि जीरो एंड इधर रहेगा, सॉरी जीरो एम एम अगर हम मान लें इधर, तो इधर अगर हम मान लेते हैं कि ये 200 एम एम का है तो 200 एम एम इधर हो जाएगा, यानी कि जीरो एंड की तरफ हुक किधर बना होता है। तो क्वेश्चन बनता है कि हुक स्टील रूल में जो हुक बना होता है किस एंड पे होता है, तो किधर होगा, जीरो एंड पे होता है, ठीक, आप लोग समझ गए होंगे। कैलिपर रूल, कैलिपर रूल यानी कि कैलिपर जो होते हैं, जो स्केल होती है, ठीक, इसकी भी लिस्ट काउंट पॉइंट फाइव एम एम होते हैं, ठीक, क्यों, या एक बटे सोलह, एक बटे चौंसठ इंच, यानी कि जो कैलिपर होते हैं इनकी सहायता से हम माप ले करके फिर स्टील रूल पे इसको पढ़ लेते हैं, इसलिए इसको कैलिपर रूल कहा रूल कहा जाता है। बिल्कुल ये किस में आता है, इनडायरेक्ट मेजरिंग में आता है, और इसकी इसकी भी लिस्ट काउंट कितनी हो जाएगी, पॉइंट फाइव एम एम, यानी कि जिस स्टील रूल पे इसकी माप को पढ़ेंगे उसी की इसकी लिस्ट काउंट हो जाएगी बराबर, ठीक। अब देख सकते हैं कि ये <coughs> कैलिपर रूल है, इसकी सहायता से हम उसी माप लेकर के फिर स्टील रूल पे रख करके इसको पढ़ लेंगे, इस पर रख ले, चाहे हम अपने स्टील जो सिंपल स्टील रूल है उस पर रख करके इसको आसानी से पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट है, हम लोग पॉइंट पॉइंट चल रहे हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक। नेक्स्ट है श्रिंक रूल, ठीक, श्रिंक रूल यानी कि जो संकुचन रूल है, स्टील रूल है, उसका यहाँ पे इसका प्रयोग कहाँ पे किया जाता है, जैसे आप ऐसी जॉब बना रहे हैं जो सॉलिड होने के बाद, यानी कि जो जॉब बनने के बाद कंप्लीट होने के बाद कॉन्ट्रैक्ट हो रही है, सिक्योर रही हो, ठीक, तो वहाँ पे हमें जॉब को उसी साइज में, जिस साइज में हम बनाए उसी साइज में रहे, इसके लिए क्या किया जाता है, ऑलरेडी ऑलरेडी उसमें क्या एक एडिशनल डायमेंशन दे दी जाती है, ठीक, उसी को और उसको देने के लिए, एडिशनल डायमेंशन देने के लिए जो रूल यूज किया जाता है, जो स्केल यूज की जाती है, उसी को श्रिंक रूल के नाम से जाना जाता है, ठीक। तो यहाँ पे इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है, फाउंड्री वर्कशॉप में या पैटर्न फाउंड्री वर्कशॉप में पैटर्न मेकर जो पैटर्न बनाते हैं, जो वो कारीगर जो पैटर्न बनाते हैं फाउंड्री शॉप में, फाउंड्री शॉप यानी कि ढलाई शाला में जो पैटर्न को बनाते बनाने वाले कारीगर होते हैं वो इसका यूज करते हैं, ठीक, इसीलिए इसको फाउंड्री स्टील रूल के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि फाउंड्री स्टील रूल के नाम से किसको जाना जाना जाता है, श्रिंक रूल को। नेक्स्ट है शॉर्ट रूल, शॉर्ट रूल क्या होता है, ये छोटे छोटे टुकड़ों में आते हैं, यानी कि छोटे छोटे टुकड़ों का एक सेट होता है, ठीक। उन्हीं की सहायता से हम जो छोटे छोटे माप होते हैं उनको आसानी से कर लेते हैं, ठीक। यानी कि छोटे छोटे जैसे एक सेंटीमीटर, एक सेंटी, जैसे दस, दस सेंटीमीटर है तो उसमें ये दो दो सेंटीमीटर का या एक एक सेंटीमीटर का अपने जॉब के अनुसार वो बने होते हैं, ठीक। इसलिए इनको शॉर्ट रूल के नाम से जाना जाता है, ठीक। इनका भी लिस्ट काउंट वही रहेगा जो सबका रहता है, यानी कि 0.5 mm, ठीक। डेप्थ रूल, डेप्थ रूल ये भी स्टील रूल का, का ही एक प्रकार है। इसकी सहायता से क्या करते किया जाता है, जो गहराई होती है जॉब की वो मापी जाती है, यानी कि किसी होल की आप गहराई माप रहे हैं या किसी की ऊंचाई माप रहे हैं तो डेप्थ रूल की सहायता से मापन करते हैं। आप इमेज में देख सकते होंगे कि ये इसका बेस होता है, ये जा करके आपके सरफेस पे जहाँ पे होल है वो जा करके वहाँ पे फिक्स बैठ जाता है। फिर ये आपका जितना एंड उधर जाएगा यही आपकी रीडिंग शो करेगा, यही ये जितना लंब, लंबी जाएगा उतनी रीडिंग आपकी बढ़ती जाएगी। यानी कि इसकी ग्रेजुएशन कहाँ से स्टार्ट होगी, जीरो एंड इधर होगा और फिर जो अगर ये डेढ़ सौ एम एम की है तो डेढ़ सौ एम एम इधर होगा, ठीक। तो इसकी सहायता से होल की या जॉब की, होल की गहराई मापेंगे, जॉब की ऊंचाई मापेंगे, ठीक। नेक्स्ट है की सीट रूल। नाम से स्पष्ट है कि इसमें की सीट यानी कि की यानी कि जो कीवे जो सॉफ्ट में कीवे बनाई जाती है उन्हीं उस कीवे बनाई जाती है उनकी ही चौड़ाई को मापने के लिए या गहराई को मापने के लिए जो इस रूल यूज़ किया जाता है उसको की सीट रूल के नाम से जाना जाता है, ठीक। यानी कि जो आप सॉफ्ट है उस पर कीवे बनाना चाहते हैं या कीवे बना रहे हैं तो उस पर पहले ड्राइंग के अनुसार या साइज के जो कीवे है, कीवे का जो साइज है उसके अनुसार हमें मार्किंग करने की जरूरत पड़ती है। तो इन्हीं स्टील रूल की सहायता से कीवे की मार्किंग की जाती है, यानी कि लाइन ड्रा की जाती है जो किसके होती है, सॉफ्ट अक्ष के समांतर होती है। किसके समांतर रहेगी, सॉफ्ट अक्ष। सॉफ्ट अक्ष के समांतर लाइन खींची जाती है, फिर उसी की सहायता से उसकी चौड़ाई मार करके फिर वो कटिंग की जाती है कीवे की, इसलिए इसका नाम पड़ा है की सीट रूल, ठीक। नेक्स्ट है स्टील टेप। स्टील टेप है ये T A P E steel tape, यानी कि जो हम बड़ी बड़ी दूरी मापना हो गया, जैसे अपने जो राजमिस्त्री होते हैं और जो कारपेंटरी कारपेंटरी वर्कर होते हैं वो एक स्टील टेप यूज़ करते हैं, यानी कि वो एक कॉयल में लपेटे रहते हैं ढेर सारी लंबी लंबी दूरी को मापने के लिए स्ट्रिप के फॉर्म में, फिर वो इसकी सहायता से वो लंबे लंबे दूरी को माप सकते हैं। उसमें इस, इस निशान एम एम में, सेंटीमीटर में, इंच में और फीट में बने होते हैं, ठीक। तो लंबे दूरी की मापन करने के लिए जैसे पाँच फीट, सौ फीट इत्यादि दूरी को मापन करने के लिए प्रयोग में किया जाता है। और ये कैसा होता है, लचीला होता है, यानी कि इसको आप आराम से कहीं भी मोड़ सकते हैं, देखते होंगे कि आप अट्ठ दस दस फीट तक माप, मापन करते हैं, अस्सी सौ सौ फीट तक वो इसकी सहायता से मापन करते हैं। इसका ज़्यादातर प्रयोग कौन करते हैं? कारपेंटरी, कारपेंटरी वाले, या फिर जो घरों में, मकानों में construction के वर्क होता है वहाँ पे भी यहाँ इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक, नेक्स्ट है स्केल। स्केल क्या होती है? स्केल यानी कि पैमाना, यानी कि आप किसी दूरी को, बहुत लंबी दूरी है उसको आप एक ड्राइंग, ड्राइंग पे छोटी दूरी में दिखाना चाहते हैं, तो यानी कि लंबी दूरी को छोटे से आप, आप अपने पेज पे, पेज पे यूज किया जा सके, इसीलिए स्केल यूज की जाती है। यानी कि हम किसी दूरी को या किसी माप को कम या ज़्यादा कर कर करके उसको हम अपने ड्राइंग शीट पे बना सकते हैं। अगर कोई माइक्रो में है, यानी कोई बहुत सूक्ष्म जैसे बैक्टीरिया वगैरह हो गई, बहुत सूक्ष्म ऑब्जेक्ट है, तो उनका जैसे हमको ड्राइंग बनाना हो गया, उसके लिए हम इनलार्ज स्केल का यूज़ करेंगे। ठीक, और जैसे कोई बड़ी, जैसे बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग है, भवन है, पुल है इत्यादि, या, या अपने वर्कशॉप का या इंडस्ट्री का लेआउट है, उसको एक पेज पर बनाना हो गया, तो वहाँ पे हम शॉर्ट जो इनलार्जिंग है उन्हें यूज करके कौन सा यूज करेंगे, रिड्यूसिंग स्केल यूज करेंगे। यानी कि ये स्केल कितने प्रकार की हो जाएगी, दो प्रकार की। ठीक, यहाँ लिख देते हैं कितने प्रकार की हो जाएगी, दो प्रकार की। पहला एक इनलार्जिंग, इनलार्जिंग स्केल और दूसरी क्या हो जाएगी, रिड्यूसिंग। रिड्यूसिंग में जिसकी साइज को कम करके ड्राइंग शीट पे बनाई जाती है, और इनलार्जिंग में जिसकी साइज को बड़ा करके ड्राइंग शीट पे या कहीं पे भी बनाई जा रही है जॉब पे, उसको इनलार्जिंग स्केल में रखा जाएगा। ठीक, नेक्स्ट है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये, ये टाइप है और ये क्या है, ये की सीट, ये की सीट रूल है, ये वाला यहाँ पे की सीट रूल लगा हुआ है जो इसकी मापन कर रहा है कि कितनी लंबाई का है और कितनी चौड़ाई को माप, माप कर सकता है। ठीक, ये स्टील टाइप है जो कारपेंटर या जो घरों में काम करते हैं construction वर्क में वो यूज करते हैं ज़्यादातर इसका। ठीक, नेक्स्ट है कोणीय। अब लीनियर मापन हो गया, अब सेकेंड क्या है, कोणीय मापन। ठीक, यहाँ से कोणीय मापन यानी कि एंगल मेजरमेंट। ठीक, एंगल मेजरमेंट यानी कि ये भी एक प्रकार की दूरी होती है जो ये बताती है वो अपने अपने पॉइंट पे फिक्स रहती है, वो भी बताती है कितनी वो घूम रही है, यानी कि एक ही पॉइंट पे जो प्लेन के द्वारा कोण बनाया जा रहा है उसी को कोण बोला जाता है। तो ये कोणीय दूरी मापन के लिए यूज की जाती है। तो इसमें पहला क्या आता है, प्रोटेक्टर, दूसरा ट्राई स्क्वायर, तीसरा बेवेल स्क्वायर और चौथा कॉम्बिनेशन बेवेल स्क्वायर और पांचवा कॉम्बिनेशन सेट। ठीक, सॉरी, यहाँ पे जो साइन बार होता है वो भी एंगल मेजरमेंट के लिए यूज़ किया जाता है, बट हम यहाँ पे कॉमन कॉमन टूल पढ़ रहे हैं, ठीक। यानी कि यहाँ पे जो प्रिसाइज इंस्ट्रूमेंट है हम उनको नहीं पढ़ रहे हैं, बल्कि कॉमन टूल पढ़ रहे हैं जो साधारण कार्यों के लिए यूज की जाती है। <coughs> सॉरी, पहला प्रोटेक्टर हो गया, इसकी सहायता से भी कोण मापा जाता है। ट्राई स्क्वायर, इसकी सहायता से भी, लेकिन तो इसकी सहायता से कितना कोण मापा जाता है, ज़्यादातर जनरली जो साधारण प्रकार के ट्राई स्क्वायर होते हैं उनके द्वारा हम नब्बे डिग्री या सम या समकोणता की जांच करते हैं, ठीक, या समकोणता या स्ट्रेटनेस की जांच करते हैं, ठीक। दूसरा है बेवेल स्क्वायर, इसकी सहायता से हम किसी भी कोण को माप सकते हैं। फिर कॉम्बिनेशन बेवेल स्क्वायर, यानी कि ये ये बेवेल बेवेल स्क्वायर और स्क्वायर का कॉम्बिनेशन होता है, ठीक। और तीसरा है कॉम्बिनेशन सेट, एक पूरी सेट ही होती है जिसमें स्टील फीचर कौन कौन से होते हैं, स्टील रूल का फीचर होता है और वी वी सेंटर का फीचर होता है, स्पीड स्पीड लेवल का फीचर होता है और और एक क्या होता है इसमें प्रोटेक्टर हेड भी होता है, यानी कि चार चीज़ों का ये कॉम्बिनेशन होता है, इसलिए इसको कॉम्बिनेशन सेट के नाम से जाना जाता है। हम लोग इसको अभी डिटेल से आगे अगली स्लाइड पे पढ़ेंगे, तो नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं हम लोग। पहला है कोण कोण मापन यंत्र में पहला है प्रोटेक्टर। प्रोटेक्टर क्या होता है, जो हम लोग एकेडमिक में अपने स्कूल या कॉलेज या अभी आप लोग एकेडमिक में या या तैयारी करते समय आप ज्योमेट्री बॉक्स में हो सकता है ये रखे होंगे। इसका साधारण यानी कि जो ड्राइंग कार्यों हैं आप हम लोग सीखने के लिए जो एकेडमिक में कॉलेजों में बनवाया जाता है, उस ये साधारण प्रकार का कोण मापक यंत्र होता है जिसमें हम जीरो से एक सौ अस्सी या जीरो से तीन सौ साठ डिग्री तक मापन कर सकते हैं, ठीक। तो प्रोटेक्टर कोण मापक या, या कोण निर्माणक औजार है। देखिए गजब का वर्ड यूज किया गया है, कोण निर्माणक, कोण मापक सही है, कोण कोण निर्माणक यानी कि कोण बनाने के लिए जो यूज करते हैं ये प्रोटेक्टर है और ये साधारण कार्यों के लिए यूज किया जाता है, ठीक। यह प्लास्टिक का बना होता है इसलिए इसकी एक्यूरेसी उतनी नहीं होती है जितना अन्य की होती है, इसलिए यह प्लास्टिक का बना होता है। यह अर्धवृत्ताकार या वृत्ताकार होता है। अर्धवृत्ताकार में जीरो से अर्धवृत्ताकार में कितना हो जाएगा, जीरो से एक सौ अस्सी, और जो वृत्ताकार होंगे उसमें कितना हो जाएगा, जीरो से तीन सौ साठ डिग्री तक आप कोण बना सकते हैं या माप सकते हैं, ठीक। इसमें जीरो से एक सौ अस्सी या तीन सौ साठ तक के कोण अंकित रहते हैं। जीरो से एक सौ अस्सी यानी कि ये अर्धवृत्ताकार जो प्रोटेक्टर है उसकी सहायता से आप जीरो डिग्री से एक सौ अस्सी डिग्री के बीच में एक डिग्री के से कम आप एंगल नहीं मेजर कर सकते हैं, यानी कि इसकी लेस्ट काउंट कितनी होती है, एक डिग्री। एक डिग्री से आप कम मापन इसकी सहायता से नहीं कर सकते, ठीक। तो इसमें जीरो से एक सौ अस्सी या जीरो से तीन सौ साठ यानी कि जो सर्कुलर है यानी कि जो वृत्ताकार होता है प्रोटेक्टर उसकी सहायता से जीरो से तीन सौ साठ तक के कोण को माप सकते हैं या बना सकते हैं, ठीक।
चौथा पॉइंट है इसका, इसका अल्पतमांक एक डिग्री होता है, यानी कि ये कम एक्यूरेसी एक्यूरेसी वाला होता है, इसलिए इसका अल्पतमांक कितना होता है, एक डिग्री का होता है। एक डिग्री से कम मापन के लिए इसका प्रयोग नहीं किया जाता। इसे कम मापने के लिए जो प्रयोग किया जाता है वो साइन बार होते हैं, ठीक, वर्नियर बेवल प्रोट्रैक्टर होते हैं, जो हम लोग जो प्रिसीजन मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट पढ़ेंगे वहाँ पर हम लोग इसको पढ़ेंगे। ठीक, यहाँ पे इमेज में देख सकते हैं प्रोटेक्टर है, यहाँ पे जीरो से स्टार्ट हुआ है, जीरो, दस, बीस, तीस, चालीस, ये सब कितने में कितने हैं, डिग्री में है। चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, यानी कि जो बिल्कुल वर्टिकल लाइन रहेगी वो क्या रहेगी, नब्बे पे, यानी कि इधर आपकी जीरो हो गई और ये नाइन्टी हो गई। ठीक, अब फिर आप इधर जाएं बढ़ेंगे, नब्बे हो गया, hundred, one ten, one twenty, one thirty, one forty, one fifty, one sixty, one seventy, one eighty, यानी कि आप कितना पे आ गए इधर वन एटी पे। ठीक, जो आप जो जो लाइन आप रखेंगे, यहाँ पे लाइन बनी रहती है रेफरेंस लाइन, इसी पे हम लोग रखते हैं, फिर इसकी सहायता से फिर कोण का मापन कर सकते हैं या कोण बना सकते हैं। ठीक, नेक्स्ट है ट्राई स्क्वायर। ट्राई स्क्वायर ज़्यादातर कारपेंट्री या वर्कशॉप में यूज़ किया किया जाने वाला टूल होता है। ठीक, यह किस प्रकार का टूल है, यह चेकिंग एंड मार्किंग टूल है। ठीक, इसकी सहायता से हम सिर्फ क्या करते हैं, इसकी सहायता से हम 90 डिग्री या समकोण है कि नहीं, दो एजेज समकोण है कि नहीं, जैसे अगर ये हमारी जॉब है तो इसकी दो एजेज, एक एज ये, ये वाली एज हो गई और एक ऊपर वाली एज हो गई, यानी कि दोनों एज समकोण पे है कि नहीं, इसकी सहायता से हम ये वाली चेक करते हैं। ठीक, तो इसको ट्राई स्क्वायर बोल कहते हैं। इसकी सहायता से हम क्या करते हैं, सिर्फ समकोणिता ही चेक कर सकते हैं। ठीक, तो ये चेकिंग एंड मार्किंग टूल है, यानी कि इसकी सहायता से हम 90 डिग्री पे जॉब पे स्क्राइबर की सहायता से या चाक की सहायता से मार्किंग कर सकते हैं। ठीक, इसकी सहायता से कार्यलंब की दो सतहों की समकोणता की जांच की जाती है, यानी कि जो हमारा कार्यखंड है, ये कार्यलंब जो लिखा गया है ये गलत लिखा गया है, ये क्या है, कार्यखंड, कार्यखंड यानी कि वर्क पीस। ठीक, इसकी सहायता से कार्यखंड की दो सतहों की समकोणता की जांच की जाती है। अभी जैसे बताया हम कि अपना कोई अगर दो एजेज हैं इस टाइप से, तो ट्राई स्क्वायर लगा करके हम लोग इसकी समकोणता की जांच कर लेते हैं कि ये समकोण है कि नहीं। ठीक।
इसकी समकोणता की जांच कर लेते हैं। अगर इस बिल्कुल नब्बे डिग्री पे होगा तो ये ये भी बिल्कुल फिक्स बैठ जाएगा, इसके बीच से कोई भी लाइट क्रॉस नहीं करेंगे। आप अगर देखेंगे लाइट में खड़े होकर के तो इस इस जो इसकी जो एज है उस इस एज से आर पार लाइट नहीं दिखेगी, ठीक। तो <coughs> इसकी सहायता से हम लोग कार्यखंड की जो समकोणता है उसकी जांच कर लेते हैं, ठीक। इसकी सहायता से समांतर तथा लंबवत लाइनें खींची जा सकती हैं, ठीक। इसकी सहायता से आप अगर कोई इस इस एज के पैरेलल लाइन खींच सकते हैं या कोई यही एज है तो इसके लंबवत हो जाएगी, यानी कि <coughs> इसकी सहायता से समांतर तथा लंबवत लाइनें खींची जा सकती हैं, ठीक। दूसरा, इसके जो भाग होते हैं, क्या क्या भाग होते हैं इसके, दो भाग होते हैं। एक ब्लेड होता है, ये ब्लैक हो गया है, ये गलत हो गया है, ठीक। ये क्या है, ब्लेड, ब्लेड है। दूसरा स्टॉक। ब्लेड किसी को, <coughs> ये अपना ये ब्लेड है, फिगर में आप देख सकते हैं ये ब्लेड है, और ये नीचे वाला जो मोटा वाला भाग होता है ये क्या होता है, स्टॉक, ये स्टॉक होता है, ठीक। ब्लेड जो बने होते हैं साधारणतः ये किसके, स्टील के बने होते हैं, और जो स्टॉक बना होता है वो कास्ट आयरन का या कभी कभी लकड़ी का भी बनाया जाता है, ठीक। तो साइज ऑफ ब्लेड की कार्य, जो ब्लेड की साइज दिया जाता है इसकी मतलब कि किसको इस ट्राई स्क्वायर को किस लंबाई से या किसकी सहायता से इसको स्पेसिफाइड किया जाता है, यानी कि इसकी विशेषता बताई जाती है। तो ब्लेड की कार्यकारी लम, लम, लंबाई से ली जाती है, यानी कि जो ये ब्लेड है ये अपना ब्लेड हो गया और ये स्टॉक हो गया, यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है और यहाँ पे ब्लेड लिखा हुआ है, लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक। तो ये जो इसकी एज है, कार्यकारी एज है, ये इसकी साइज है, ठीक, यही इसकी साइज है, यानी कि जितनी ये अगर मान लीजिए कि ये 10 सेंटीमीटर की है तो ये इसकी 10 सेंटीमीटर इसकी साइज हो जाएगी, यानी कि ट्राई स्क्वायर का साइज क्या हो जाएगा, 10 सेंटीमीटर। तो इसी की इसी की लंबाई से दिया जाता है, ब्लेड की लंबाई से, ठीक। और यहाँ पे जो अंडरकट लगाई जाती है, एक यहाँ पे एक अंडरकट लगाई जाती है ताकि जो बर और जो बर स्लॉट होते हैं वो रिमूव हो सके, ठीक। कार्यकारी लंबाई ब्लेड की कार्यकारी लंबाई से दी जाती है। ये दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं ट्राई स्क्वायर? दो प्रकार के, एक साधारण प्रकार के ट्राई स्क्वायर और दूसरा मास्टर। साधारण प्रकार के ट्राई स्क्वायर और दूसरा क्या होते हैं, मास्टर प्रकार के ट्राई स्क्वायर, ठीक। जो साधारण प्रकार के ट्राई स्क्वायर होते हैं वो श्रमिकों द्वारा जनरल पर्पज के लिए यूज किए जाते हैं। जो मास्टर होते हैं, जो मास्टर ट्राई स्क्वायर होते हैं वो कम वर्क के लिए, यानी कि जो कैलिब्रेशन के लिए, जो साधारण प्रकार की जो ट्राई स्क्वायर होते हैं उनके कैलिब्रेशन के लिए यूज किया जाता है, ठीक। नेक्स्ट है तीसरा है, ये कोणी मापन में ही चल रहा है अभी। तीसरा है बेवेल स्क्वायर। ठीक, बेवेल स्क्वायर में क्या होता है, ट्राई स्क्वायर की तरह ही होता है, बस इसमें एक स्टैंड होता है और इस पर एक पिन द्वारा जुड़ी होती है और इसके जो ब्लेड में एक स्लॉट कटे होते हैं, रेक्टेंगुलर स्लॉट कटा होता है और ये कहीं पर इस यहाँ पे स्क्रू लगा होता है, इसको कहीं किसी भी एंगल पे आप फिक्स कर सकते हैं। ठीक, इसमें ये स्केल पे यहाँ पे ग्रेजुएशन दी होती है, आप इसको किसी भी एंगल में सेट कर सकते हैं। ठीक, तो बेवेल स्क्वायर जीरो से 180 तक किसी भी कोण पर सेट किया जा सकता है। ठीक, इसमें ब्लेड की लंबाई को घटाने बढ़ाने का प्रबंध होता है। ठीक, यानी कि यहाँ पे एक स्क्रू लगा होता है, उसी की सहायता से ब्लेड की लंबाई को आप अगर इसको और इधर आगे बढ़ा देंगे तो ये आगे और बढ़ जाएगा। ठीक, तो यहाँ वाली ये वाली यहाँ पॉइंट आ जाएगी, यानी कि इधर आगे चली जा सकती है, फिर ये इधर भी आ सकती है, यानी कि इसकी ब्लेड की लंबाई को आप घटा बढ़ा सकते हैं। ठीक, अपने आवश्यकता अनुसार। इसलिए इसका क्या नाम पड़ा है, बेवेल। <coughs> ठीक, बेवेल नाम पड़ने का कारण क्या होता है, ये बेवेल जो एजेज होती हैं उनकी बेवेल एजेज को मापने के लिए इसका यूज किया जाता है, इसलिए इसका नाम बेवेल स्क्वायर पड़ गया है। ठीक, ब्लेड में एक स्लॉट कटे होते हैं जो इसकी लंबाई को एडजस्ट करने के काम आते हैं। ठीक, इसका प्रयोग अधिकतर वेल्डिंग शॉप, यानी कि इसका जो प्रयोग किया जाता है अधिकतर कहाँ पे किया जाता है, वेल्डिंग शॉप में। जो वेल्डर होते हैं वो इनका प्रयोग करते हैं। क्यों? क्योंकि उनको जो एजेज होती हैं, जो वेल्डिंग करने के बाद उनको जो चेक करने की ज़रूरत होती है एजेज को, इसी की सहायता से वो करते हैं। ठीक, नेक्स्ट है कॉम्बिनेशन सेट। ठीक, ये भी क्या है, कोण मापक यंत्र है, कॉम्बिनेशन सेट है। ठीक, आप इमेज में देख सकते हैं इसमें क्या क्या फीचर होते हैं। स्क्राइबर लगा होता है, ठीक, प्रोटेक्टर हेड लगा, <coughs> प्रोटेक्टर ये होता है, यानी कि जो सिंपल प्रकार का चादा होता है, <coughs> सॉरी प्रोटेक्टर हेड, उसको प्रोटेक्टर हेड के नाम से जाना जाता है। फिर इसी में एक स्क्वायर हेड होता है जो बिल्कुल समकोण पे होता है। ठीक, और ये 45 डिग्री पे इसके बीम के साथ, यानी कि इसकी जो मेन स्केल होती है उसके साथ 45 पे, यहाँ से हम समकोणता चेक करते हैं, 90 डिग्री यहाँ से चेक करेंगे और यहाँ से 45 डिग्री चेक किया जाता है। ठीक, एक क्लैंप नट लगा होता है यहाँ पे, एक क्लैंप नट लगा होता है और फिर ये सेंटर हेड होता है जो बी, बी टाइप का होता है, ये 90 डिग्री में बना होता है, इसको सेंटर हेड के नाम से जाना जाता है। क्यों? क्योंकि इसकी सहायता से जो राउंड जॉब होते हैं, जो सिलेंड्रिकल आकार के जॉब होते हैं, उनके सेंटर का लोकेशन फाइंड आउट किया जाता है। ठीक, तो ये सेंटर हेड हो गए।
ये ठीक, इसीलिए ढेर सारे फीचर्स को समाहित रहने के कारण इसको कम्बिनेशन सेट बोला जाता है। ठीक, तो यह एक मार्किंग एंड चेकिंग टूल है। इसकी सहायता से हम मार्किंग करते हैं और बने हुए जॉब को चेक कर सकते हैं कि कितना वो दी, जो दी गई ड्राइंग्स की साइज़ है वो कितने उसके पास में है या कितनी उसके एक्यूरेट है। इसमें स्टील रूल यानी कि कौन कौन से फीचर सम्मिलित होते हैं, स्टील रूल के फीचर सम्मिलित सम्मिलित रहते हैं, प्रोटेक्टर के फीचर सम्मिलित होते हैं जो प्रोटेक्टर हेड है, स्क्वायर हेड, ये स्क्वायर हेड ये भी इसके फीचर होते हैं, और ये सेंटर हेड यानी कि सेंटर निकालने के लिए, यानी कितने फीचर हो गए, चार फीचर हो गए का सम्मिलित रूप होता है, इसलिए इसको कॉम्बिनेशन सेट के नाम से जाना जाता है। ठीक, और इसकी साइज किसे दी जाती है, जो ये बीम, ये मेन स्केल है, यानी कि बीम जो है इसकी साइज, इसकी लंबाई के द्वारा इसकी साइज को दिया जाता है, यानी कि इसका साइज इसके ब्लेड यानी रूल की लंबाई से अनुसार दिया जाता है। और ये जैसे एक एग्जांपल के तौर पे लिया गया है, जैसे 300 सौ एम एम, डेढ़ सौ एम एम, छः सौ एम एम इस टाइप में <coughs> बने होते हैं। ठीक, <coughs> तो हम लोग आप आज इतना ही रखते हैं कोण मापक यंत्र तक। फिर हम लोग इसके बाद लगभग में एक एक लेक्चर और जाएगा, उसके बाद हम लोग ऑब्जेक्टिव को सॉल्व करेंगे। ठीक, तो धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। और अपने आप लोग जो डिमांड है यूथ की तरफ से, कुछ भाई दोस्तों की कमेंट आ रही थी कि जो बुक है ALP के लिए या ग्रुप डी साइंस के लिए तो पब्लिश हो चुकी है, आप लोग देख सकते हैं उसको YCT के ऑफिशियल चैनल पे और उसको परचेज कर सकते हैं। ठीक, धन्यवाद।